नमस्कार दोस्तों यह देखिए यह इंटेक्स कंपनी का हम थेटर है जो मेरे पास रिप्यार होने के लिए आया है यह इसमें पावर नहीं आ रहा है प्रोब्लम है कैसे रिप्यार करेंगे आपको दिखाता हूं यह देखिए यह फ्रॉंट साइट है और यह बेक साइट है इ तो अध्यारия कटिछ में आ रहा रहा है कुछ प्रब्लम है फहले तो आपको अधो पावर कोड में कुछ प्रबलम हो या कोि और पहले आपको पावर कोड को चेक करना है देखना है फावर कड सही से ठीक कि नब है और उसका नतार बगर आपको कंटीनूटी मौड पर आपको लगा के देखना है बीप की आवाज आ रहा है कि नहीं इसको ओन करना है लेकिन कोई बीप की आवाज नहीं आ रहे है इसको खुल के देखना पड़ेगा क्या प्रब्लेम हुआ है करें देखें देखें मैंने इसको खोल लिया है और यहां पर आपको नजर आ रहा होगा देखें यहां पर थोड़ा इसके अंदर में चुहा चुहा घुसके और सबकर काट दिया है तार बगरा उसको देखना पर ड at some power supply में आ रहा है यहां पर देखिए यह चुहा ने काट लिया है यह पर इıtव के यह लिए यह लिए यह चुहा ने काट दिया है यहां से यहांं तक और यहां भी पार दिया है मैं उसको टार को जोड़ ray के देखता हूं पहले यह जो सारे कनेक्सिन है उसका वायर में खोल लेता हूं खोलने के बाद इसको फिर से जॉइंट करूंगा पाउर के बुल सब्सक्राइब तो खोल दिया तो खोल लिया और यहां पर और भी तो तार लगे हैं सल्डरिंग हुआ है और यहां पर दिखिए यह पाउर के बुल टूटा हुआ है इसको हम फिर से जोड लेंगे यहां से पहले इसको हम साप कर लेंगे तो फुल आडिक से उले से इसको हम तो जाच है तो ंशा कर दूंशा है उला हम एक वर लेंगे दिरिक तो यि पिल्तृण है करेंखों तर देखे जहां जहां तार सब तूट गया था मैं जोड दिया हूं अब उसको प्लाक्टेब से जोड देंगे यहां तार सब चुए ने काट दिया है जाप इंसुलेटर मतलड से में जोड दिया हूं करनेसं करते हैं करेंगे जाएं जाएं जाने चुए ने काटा था और अब हम उसको करेंट देखेंगे सप्लाइए में जेक लेगा लेंगे और उसके बाद टेस्ट करेंगे अच्छा हुआ है कि नहीं करेंगे जाएं जाए डिश्ट करनेक्शं कर लिया आब हम इसको और शप्लाइए देखेंगे रेंट प्रिक आईए सबस्क्राइब अले अले भी देंग बोट चाज है, बोटे चाहोगा